Hello everyone, good evening, welcome back to Parcham. आज हम अपना ज्योग्राफी सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं, जिसमें हम पहला जो टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो है Solar system. यहाँ से आपने देखा होगा लास्ट ईयर काफ़ी कुछ क्वेश्चंस, अ, एग्जाम में फ्रेम किए गए थे, तो हम जानेंगे हर एक प्लैनेट के बारे में, उनके सैटेलाइट के बारे में, और जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से फ्रेम हो सकते हैं वो हम देखेंगे। ठीक है, तो आज का हमारा टॉपिक रहेगा Solar system. टॉपिक स्टार्ट करने से पहले आप लोगों के लिए क्वेश्चन रहेगा, which of the following part of the sun is visible at the time of the eclipse. जब इक्लिप्स की घटना होती है, मतलब सूर्य ग्रहण की घटना होती है, तो हमको सूरज का कौन सा हिस्सा दिखाई देता है? फोटोस्फीयर, कोरोना, क्रोमोस्फीयर या फिर कोर। आपका जो भी आंसर होगा आप लोग कमेंट सेक्शन में बताएंगे और वीडियो को लास्ट तक देखेंगे क्योंकि लास्ट में आपको एक और क्वेश्चन प्रोवाइड किया जाएगा। तो इस तरीके से आप दोनों क्वेश्चन के आंसर हमको वीडियो के लास्ट में बता दीजिएगा। यहाँ पर Parcham की टीम आप लोगों के लिए लेकर आई है पूरा एक SSC का कोर्स, जहाँ पर आपको polity, geography, history, economic science और स्टैटिक जीके कवर कराया जाएगा विथ पीवाईक्यूज प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस के साथ। साथ ही साथ इन सब का PDF भी अवेलेबल है, वीडियो भी अवेलेबल है। एक बार आप Parcham के एप्लीकेशन पे विजिट कर लीजिएगा और वहां से आप इस कोर्स को परचेस कर सकते हैं, जो आने वाले एग्जाम में आपकी तैयारी के लिए फ़ायदेमंद होगा, क्योंकि हर एक वीडियो के लास्ट में, अ, कुछ क्वेश्चंस आप लोगों के लिए दिए गए हैं जिससे आपकी प्रैक्टिस भी अच्छी होगी। ठीक है, तो आइए आज के सेशन की हम शुरुआत करते हैं Solar system के साथ। तो यहाँ पर Solar system में जो हमारा फादर ऑफ Solar system हम कह सकते हैं वो सन कहलाता है, क्योंकि सन एक ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट है, एक स्टार है जिसकी अपनी खुद की लाइट होती है। इसके अंदर न्यूक्लियर फ्यूजन होता है जिसके जरिए इसको एनर्जी मिलती है और यही एनर्जी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन के फॉर्म में अर्थ के सरफेस तक पहुंचती है। हम सभी जानते हैं लगभग 8 मिनट एंड 16 सेकेंड का समय सन की लाइट को अर्थ तक पहुंचने में लगता है, जो कि एक रेडियो, अ, इलेक्ट्रिक, अ, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन के जरिए ये लाइट, अ, अर्थ तक पहुंचती है। तो सन एक ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट है, इसकी अपनी एक लाइट होती है और सारे के सारे प्लैनेट जो है वो इसकी लाइट से ही, लाइट को ही रिफ्लेक्ट करते हैं, इसलिए हमको हमारे प्लैनेट जो है वो चमकदार दिखाई देते हैं। अब सन जो है वो एनर्जी हाउस तो हो ही गया हमारे Solar system का, सारे के सारे प्लैनेट जो है वो इसी सन के अराउंड रिवॉल्व होते हैं। पहले अगर हम बात करते हैं टॉलमी के बारे में, तो टॉलमी ने कहा था कि हमारा जो पूरा यूनिवर्स है या हमारा जो Solar system है वो जियोसेंट्रिक है। जियोसेंट्रिक का यह मतलब हुआ कि हमारी अर्थ जो है वो सेंटर में है, बाकी सारे प्लैनेट इसके अराउंड रिवॉल्व होते हैं। ऐसी इंफॉर्मेशन हमको टॉलमी ने दी थी, लेकिन बाद में कॉपरनिकस एंड केपलर जैसे, अ, वैज्ञानिक आते हैं और वो हमको इन्फॉर्मेशन देते हैं नहीं, हमारा जो Solar system है वो जियोसेंट्रिक नहीं है, होलियोसेंट्रिक है। इसका ये मतलब हुआ कि सन सेंटर में है और बाकी सारे जो प्लैनेट्स हैं, अ, अपनी पर्टिकुलर ऑर्बिट में सन के अराउंड रिवॉल्व होते हैं।
ठीक है, तो हमारे Solar system का 99% जो मास है वो कंटेन करता है सन। सन की एज बताई जाती है कि लगभग 4.6 बिलियन, अ, ईयर ओल्ड जो है वो हमारा सन है और लगातार ये एनर्जी को रेडिएट कर रहा है न्यूक्लियर फ्यूजन के जरिए, क्योंकि इसमें 71%, इसके कंपोजिशन में 71% हाइड्रोजन है और 27% के आसपास आपको हीलियम देखने को मिलेगी और 2% जो है वो दूसरे एलिमेंट यहाँ पर देखने को मिलेंगे। तो लगातार हाइड्रोजन और हाइड्रोजन एटम आपस में मिलकर हीलियम एटम बनाते हैं और बहुत ज़्यादा एनर्जी को जनरेट करते हैं और यही एनर्जी का सोर्स जो है वो सन के पास है। तो सन का मास बहुत ज़्यादा है। हमारे Solar system का 99% जो मास है वो सन कंटेन करता है। अगर हम सन के डायामीटर के बारे में बात करते हैं तो सन का डाया 109 टाइम्स ज़्यादा है अर्थ के डायामीटर से। ठीक है, यहाँ पर अगर हम डिस्टेंस की बात करते हैं, अर्थ और सन के बीच का डिस्टेंस 149.60 मिलियन, अ, किलोमीटर है। सन जो होता है वो अपनी एक्सिस पे भी घूमता है और ये वेस्ट टू ईस्ट डायरेक्शन में घूमता है। ठीक है, इतनी बातें हमको सन के बारे में पता चली। और सन जो है वो कह सकते हैं hot wall of glowing gases है। अगर सन के टेम्परेचर को हमें मेजर करना है तो हमारे पास कुछ इक्विपमेंट या डिवाइसेस होते हैं, जैसे कि बोलोमीटर है, पायरोमीटर है, ऐसे डिवाइसेस हैं जिनके जरिए हम सन के टेम्परेचर को मेजर कर सकते हैं। अब यहाँ पे अगर हम सन के बारे में बात करते हैं तो लगातार सन में सोलर फ्लेयर्स बनते हैं, सन स्पॉट्स देखे जाते हैं। तो कोरोना की स्टडी करने के लिए, सन की स्टडी करने के लिए, सन के सरफेस की स्टडी करने के लिए लगातार कई सारे मिशन जो है वो अर्थ की सरफेस से लॉन्च किए गए हैं, जिनमें से एक मिशन आपको पता होगा जो कि रिसेंटली लॉन्च किया गया था, पार्कर सोलर प्रोब 2018 में से लॉन्च किया गया था और इसने अभी रिसेंटली, अ, सन के बहुत नज़दीक पहुंच के वहाँ की पिक्चर्स हमको सेंड की थी, जो कि नासा का एक मिशन था। अब भारत भी यहाँ पे पीछा नहीं है, भारत भी आदित्य एल वन को लॉन्च कर रहा है जो कि सन की स्टडी हमें करके बताएगा, क्योंकि सन से जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन आती है, जो सोलर फ्लेयर्स जनरेट होते हैं, ये हमारे आयनोस्फीयर में हमारे जो सैटेलाइट्स हैं उनको डैमेज कर देते हैं। जब बहुत ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होती है तो हमारे जो पावर ग्रिड्स होते हैं, ट्रांसफार्मर्स होते हैं, उनको, अ, डिस्टर्ब करने का काम ये सोलर फ्लेयर्स करते हैं। तो इसलिए इनकी स्टडी करना हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। आइए अब हम बात करते हैं स्ट्रक्चर ऑफ सन के बारे में। तो सन, देखो सन का जो इनर मोड, इनर जो पोर्शन कहलाता है वो कोर कहलाता है। ठीक है, यहाँ का तापमान बहुत ज़्यादा होता है, मैग्नेटिक फील्ड बहुत ज़्यादा होती है, तो कोर का टेम्परेचर सबसे ज़्यादा होता है। यहीं पर आपको न्यूक्लियर फ्यूजन की प्रोसेस देखने को मिलेगी। कोर के बाद अगला जो रेड कलर का जोन मिल रहा है वो आपका, अ, रेडिएटिव जोन है। कोर से एनर्जी जो है वो रेडिएटिव जोन में आती है और रेडिएटिव जोन के बाद अगला जो जोन आपको दिखाई देता है वो जोन होता है कन्वेक्शन जोन, और एनर्जी कन्वेक्शन जोन में आती है। जैसे जैसे एनर्जी बाहर की तरफ आती है टेम्परेचर सन का कम होता चला जाता है। अब ये जो हिस्सा दिख रहा है पतला सा, जो आपको दिखाई देता है अर्थ की सरफेस से, जिसको आप सन का सरफेस भी बोलते हैं, तो सन का सरफेस हम किसे बोलते हैं? फोटोस्फीयर को कहते हैं। तो अर्थ की सरफेस से हमें सन का जो हिस्सा दिखाई देता है वो फोटोस्फीयर कहलाता है। इसी फोटोस्फीयर में आपको सन स्पॉट्स देखते मिलते हैं, इसी फोटोस्फीयर में आपको सोलर फ्लेयर्स जनरेट होती दिखती हैं। अब फोटोस्फीयर के बाद जो दो हिस्से होते हैं वो, अ, सन के हिस्से बेसिकली माने नहीं जाते हैं, लेकिन हमें कुछ बातें यहाँ पे सीखनी है। कोरोना और क्रोमोस्फीयर जो है वो बाहर के दो, अ, लेयर्स होती हैं। जो क्रोमोस्फीयर होती है एक बहुत ही थिन लेयर होती है गैसेस की, और क्रो-, कोरोना जो होता है बहुत ही थिक लेयर होती है गैसेस की। बेसिकली कोरोना और क्रोमोस्फीयर जो है वो दोनों मिलकर सन के एटमॉस्फेयर को बनाने का काम करते हैं। अब सन का टेम्परेचर इतना ज़्यादा है, जो फोटोस्फीयर है इसका टेम्परेचर भी फिफ्टी एट, अ, हंड्रेड डिग्री सेल्सियस के आसपास होता है। तो ये टेम्परेचर भी अपने आप में बहुत ज़्यादा ही है। तो ये जो छोटी-छोटी सी गैसेस बाहर की तरफ है, जो क्रोमोस्फीयर और कोरोना है, वो हमको नहीं दिखाई देती। लेकिन जब सोलर इक्लिप्स होता है, जब सूर्य ग्रह-, ग्रहण होता है, मतलब जब सन और अर्थ के बीच में मून आ जाता है, तो उस समय हमें सन का जो पोर्शन दिखाई देता है वो कोरोना हमको दिखाई देता है, मतलब जो थिक गैस की लेयर है वो हमें दिखाई देती है। तो इस तरीके से ये एक इंटरनल स्ट्रक्चर होता है सन का। लेकिन कोरोना का तापमान भी बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। तो ये सारी बातें यहाँ पर लिखी हुई हैं कि कोर सबसे ज़्यादा गर्म है, 15 मिलियन डिग्री सेल्सियस का लगभग तापमान यहाँ पे पाया जाता है। न्यूक्लियर फ्यूजन की प्रोसेस होती है, फिर रेडिएटिव जोन आता है, कन्वेक्शन जोन आता है, फिर फोटोस्फीयर आता है जो कि सन का विजिबल सरफेस होता है। फिर क्रोमोस्फीयर और कोरोना आता है। क्रोमोस्फीयर एक थिन लेयर ऑफ गैसेज होती है अबव द फोटोस्फीयर, और कोरोना जो है वो thick layer of the gases होती है अबव द क्रोमोस्फीयर, और कोरोना को हम, अ, सोलर इक्लिप्स के समय देख सकते हैं। अब बात होती है सोलर साइकिल के बारे में। तो अभी हम अपनी ट्वेंटी फिफ्थ सोलर साइकिल में एंटर कर चुके हैं। अब यहाँ पर जो फोटोस्फीयर होती है वहाँ पे कुछ सन स्पॉट होते हैं। सन स्पॉट वो जगह, जगह होती है जहाँ पे तापमान कम होता है, जहाँ का टेम्परेचर कम होता है। जनरली जो फोटोस्फीयर होता है वहाँ पर टेम्परेचर आपने देखा फिफ्टी हंड्रेड डिग्री सेल्सियस के आसपास होता है, लेकिन सन स्पॉट जो होते हैं उनका टेम्परेचर कम होता है, लगभग थर्टी एट हंड्रेड डिग्री सेल्सियस के आसपास होता है, ठीक है। ये जो सन, अ, स्पॉट होते हैं इसमें जो डार्क एरिया दिखाई देता है, क्योंकि यहाँ पे एनर्जी कम है, तो एनर्जी कम होने के कारण ये आपको ब्लैक कलर के दिखाई देते हैं। और इस सनस्पॉट की जो आई होती है उसको उमरा कहते हैं, और उसके आजू-बाजू जो लाइटेंट पोर्शन होता है उसको पैन उमरा के नाम से जाना जाता है। इसी सनस्पॉट से हमको यहाँ पे जब विस्फोट्स होते हैं तो सोलर विंड जनरेट होती है, चार्ज पार्टिकल्स निकलते हैं, और यही चार्ज पार्टिकल्स जो है या सोलर फ्लेयर्स जो है वो हमारे आयनोस्फीयर में पहुंचती हैं, और आयनोस्फीयर में पहुंचने के बाद वहां पर हमको एक चमकदार रोशनी दिखाई देती है हमारे पोल्स पे। तो हमारे साउथ पोल और नॉर्थ पोल पे जो चमकदार रोशनी हमको दिखाई देती है उसको अरोरा कहते हैं। तो बेसिकली जो हमारा नॉर्थ पोल है, जब ये घटना होती है नॉर्थ पोल में चमकदार रोशनी इस तरीके से दिखाई देती है तो उसको अरोरा बोरेलिसिस कहा जाता है। और जब साउथ पोल में हमको ये घटना देखने को मिलती है तो उसको अरोरा ऑस्ट्रेलिस के नाम से जाना जाता है। तो ये सोलर विंड बहुत डेंजरस होती है, हमारे पावर ग्रिड, हमारे ट्रांसफार्मर को भी डैमेज करने का काम करती है, हमारे कम्युनिकेशन सिस्टम, हमारे सैटेलाइट को भी इफेक्ट करने का काम करती हैं। अब Solar system में हमने सन के बारे में बात की और सन के अराउंड सारे के सारे प्लेनेट जो है वो रिवॉल्व होते रहते हैं। कोई प्लेनेट जितना ज़्यादा दूर होगा सन से उसको उतना ज़्यादा समय लगेगा सन के अराउंड एक चक्कर पूरा करने में। जैसे मरकरी है, मरकरी सन के बहुत करीब है तो उसको केवल 88 डेज का समय लगता है कि वो सूरज के एक चक्कर पूरा कर लेता है। लेकिन वहीं अगर हम नेपच्यून की बात करते हैं, वो सन से काफ़ी दूर है और उसको 165 ईयर्स का समय लग जाता है सूरज का एक चक्कर पूरा करने में। तो अब हम यहाँ पर बात हो रही है हमारे Solar system के बारे में, तो सन के अलावा एट प्लेनेट है हमारे Solar system में। तो किसी भी आप बॉडी को प्लेनेट कब डिक्लेयर करोगे या किसी बॉडी को प्लेनेट हम कब कहेंगे, तो यहाँ पर एक डेफिनेशन जो है इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन के द्वारा 2006 में दी गई है। 2006 में इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन की एक मीटिंग हुई थी प्रयाग में, जहां पे 2500 के आसपास साइंटिस्ट डिफरेंट डिफरेंट लोकेशन से इकट्ठे हुए थे और उन्होंने प्लेनेट की डेफिनेशन को दिया था। 2006 के पहले की बात करते हमारे पास नाइन प्लेनेट हुआ करते थे, लेकिन आज हमारे पास आठ प्लेनेट है। ऐसा क्यों हो गया, जरा हम देखते हैं। इन्होंने डेफिनेशन ये दी कि कोई भी अगर बॉडी है, वो प्लेनेट है, तो वो सन के अराउंड एक फिक्स्ड ऑर्बिट में, एक पर्टिकुलर ऑर्बिट में चक्कर लगाएगी। अब उसका साइज कम से कम इतना तो होना चाहिए कि वो अपने आकार को, अपने शेप को मेंटेन कर सके। उसका साइज इतना होना चाहिए कि उसकी एक अपनी खुद की एक ग्रेविटी हो, जिसके कारण उसका साइज या शेप जो है वो मेंटेन रहे। साथ ही साथ जो आसपास के दूसरे ऑब्जेक्ट्स हैं उनसे वो अपने रास्ते को क्लियर कर सके। तो ये कुछ कंडीशन जो है वो प्लेनेट होने के लिए 2006 में बोली गई थी। लेकिन अब बात आती है प्लूटो की, तो प्लूटो जो है वो 2006 से पहले प्लेनेट था। फिर प्लूटो के बारे में ये पाया गया कि प्लूटो का साइज बहुत छोटा है। उसका साइज छोटा होने के कारण उसकी ग्रेविटी बहुत छोटी है और ग्रेविटी कम होने के कारण वो अपने साइज को, अपने शेप को मेंटेन नहीं कर पाता, पहली चीज। दूसरी बात, जब प्लूटो सन के अराउंड चक्कर लगा रहा था तो वो नेपच्यून की ऑर्बिट को कट कर रहा था, जो कि एक प्लेनेट होने के लिए सही नहीं है। तो ये कुछ कंडीशन होने के कारण प्लूटो को प्लेनेट की कैटेगरी से बाहर कर दिया जाता है और 2006 से हमारे पास आठ प्लेनेट है। अब यहाँ पर अगर हम बात करते हैं इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन के बारे में, तो 1919 में पेरिस फ्रांस में इसको बनाया गया था। To promote and safeguard the science of astronomy through the international corporation, assign official name and designation to the celestial body. अब कोई भी बॉडी आपको मिलती है, जैसे कि कोई एक ब्लैक स्पॉट मिला या ब्लैक होल मिला या सन स्पॉट मिला, अब उसका नाम करना है, तो नामकरण करने के लिए बॉडी बैठी हुई है, यही बॉडी जो है वो नामकरण करने का काम करेगी। अब बात हो रही है हमारे प्लैनेट्स के बारे में। जैसा कि मैंने कहा कि आठ प्लैनेट है, कौन कौन से? मरकरी, वीनस, अर्थ, मार्स। ये जो चार प्लैनेट है इनको हम इनर प्लैनेट भी कहते हैं या टेरेस्ट्रियल प्लैनेट के नाम से जानते हैं। लास्ट के जो चार है, जुपिटर, सैटर्न, यूरेनस और नेपच्यून, इनको हम जोबियन प्लैनेट या आउटर प्लैनेट के नाम से जानते हैं। तो चार हमारे इनर प्लैनेट है और चार हमारे आउटर प्लैनेट है।
अब बड़ी सिंपल सी बात है, जो इनर प्लेनेट है वो सन के ज़्यादा नज़दीक है तो इनका तापमान ज़्यादा होगा, इनका टेम्परेचर ज़्यादा होगा, राइट। और ये जो चारों प्लेनेट होते हैं ये सॉलिड प्लेनेट होते हैं, इनमें रॉक्स भी मिलेंगी, माउंटेन्स भी मिलेंगे। अब पीछे के जो चार प्लेनेट है वो सन से दूर है तो इनका टेम्परेचर कम होगा। साथ ही साथ टेम्परेचर कम होने के कारण यहाँ पर ये जो है जनरली गैसेस फॉर्म में आपको ज़्यादा मिलेंगे, यहाँ पे आपको गैसेस ज़्यादा मिलेंगी। तो इनर प्लेनेट जो है वो सॉलिड फॉर्म में मिलेंगे, आउटर प्लेनेट जो है उनमें गैसेस ज़्यादा होंगी। अब ये जब सॉलिड फॉर्म में है तो इन प्लेनेट की डेंसिटी भी तो ज़्यादा होगी, तो यहाँ पर इनर प्लेनेट जो होते हैं उनकी डेंसिटी भी ज़्यादा होती है, जैसे कि अर्थ। अर्थ की डेंसिटी हमारे Solar system के सारे के सारे प्लेनेट में सबसे ज़्यादा है, तो अर्थ की डेंसिटी जो है वो 5.5 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब होती है। आउटर प्लेनेट जो है वो गैसियस फॉर्म में है तो उनकी डेंसिटी भी कम होगी। तो बिल्कुल हमारे जो आउटर प्लेनेट है उनकी डेंसिटी भी बहुत कम होती है, इसलिए तो हमारा जो सैटर्न है उसकी डेंसिटी सबसे कम है हमारे Solar system में। कितनी है? केवल 0.5 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, मतलब वाटर की डेंसिटी से भी इसकी डेंसिटी कम है। अगर आप सैटर्न को फ्लोट करेंगे, अगर पानी में डालेंगे ना, तो पानी में फ्लोट होगा ना कि डूबेगा। तो यहाँ पर आप देखो कि इनर प्लेनेट की डेंसिटी ज़्यादा है और आउटर प्लेनेट की डेंसिटी कम है। अब एक एक करके इन प्लैनेट्स के बारे में कुछ खास बातें हम सीखते हैं। सबसे पहले बात करेंगे हम मरकरी के बारे में। तो मरकरी हमारे Solar system का पहला प्लेनेट है, जो कि स्मॉलेस्ट प्लेनेट भी है हमारे Solar system का। सन के सबसे ज़्यादा करीब है, इसलिए इस पे ग्रेविटेशनल पुल भी ज़्यादा लगता है, इसलिए बहुत ज़्यादा फास्ट है, बहुत जल्दी जो है वो सन के अराउंड एक चक्कर पूरा कर लेता है और अपनी एक्सिस पे भी घूम लेता है। ये केवल 88 डेज में सन का एक चक्कर पूरा कर लेता है, ठीक है। और इसका रोटेशन टाइम जो है वो 58 डेज है। मरकरी का अपना कोई चंद्रमा नहीं है, कोई मून नहीं है, ठीक है। इसके अलावा मरकरी के पास एक और चीज़ नहीं है जिसका नाम है एटमॉस्फेयर। अब एटमॉस्फेयर ना होने के कारण मरकरी के लॉसेस क्या है, देखिएगा। जैसे कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन अर्थ पर आती है, राइट। अब अर्थ के पास अपना एटमॉस्फेयर है, तो ये एटमॉस्फेयर में जो गैसेज होती हैं इस अर्थ की जो सन की रेडिएशन है इनको एब्जॉर्ब कर लेती हैं, पूरी तरीके से रिफ्लेक्ट होने नहीं देती। इसलिए अर्थ का एक एवरेज टेम्परेचर बना हुआ होता है। ऐसा नहीं है कि दिन में बहुत गर्मी है तो रात को एकदम ठंडी हो गई, माइनस में टेम्परेचर चला के, ऐसा नहीं होता। जबकि मरकरी के साथ प्रॉब्लम यह है कि मरकरी के पास एटमॉस्फेयर नहीं है, तो दिन में तो ये बहुत गर्म होता है लेकिन रात में बहुत ठंडा हो जाता है, क्योंकि सारी की सारी एनर्जी जो है वो वापस रिफ्लेक्ट हो चुकी है। इसलिए यहाँ पर टेम्परेचर डिफरेंस बहुत ज़्यादा है। तो सबसे ज़्यादा दिन और रात के बीच में टेम्परेचर डिफरेंस देखा जाएगा वो मरकरी में ही देखा जाता है। क्लियर हो गई इतनी चीज़ें। मरकरी के लिए, मरकरी पे जो भी मिशन भेजा गया था नासा के द्वारा 2004 में भेजा गया था, जिसका नाम था मैसेंजर।
ठीक है, मरकरी के बाद अगला जो प्लैनेट बनता है वो है वीनस। वीनस को अर्थ की सिस्टर भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है अर्थ की सिस्टर? क्योंकि साइज में, शेप में और रोटेशन टाइम में, सॉरी रोटेशन टाइम नहीं बोलेंगे, रिवोल्यूशन टाइम में ऑलमोस्ट इक्वल है अर्थ के, इसलिए वीनस को जो है अर्थ की सिस्टर भी बोला जाता है। ये सेकेंड प्लैनेट है Solar system का और, और सन से डिस्टेंस के हिसाब से भी ये सेकेंड नंबर पे आता है वीनस। अब देखिएगा, मैंने जैसे कि कहा ये सन है और सन के चारों तरफ ऑर्बिट्स में जो है वो हमारे प्लेनेट चक्कर लगाते हैं, राइट। अब सारे के सारे प्लेनेट जो है वो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमते हैं। कैसे घूम रहे हैं? एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। केवल और केवल दो प्लेनेट ऐसे हैं जो अपोजिट डायरेक्शन में, मतलब क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूम रहे हैं। वो दो कौन कौन से हैं? तो याद रखने का तरीका है यूवी। यूवी का मतलब यहाँ पे अल्ट्रावायलेट से नहीं है, यूवी का मतलब है यूरेनस और वीनस। यूरेनस और वीनस हमारे पास दो ऐसे प्लेनेट हैं जो कि क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमते हैं, बाकी सारे प्लेनेट एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में सन का चक्कर लगाते हैं। तो वीनस कैसे घूमेगा? क्लॉकवाइज घूमेगा। यही कारण है कि अर्थ की सरफेस से दिन और शाम को, मतलब मॉर्निंग में और इवनिंग में, दोनों समय वीनस को देखा जा सकता है, इसलिए वीनस को हम मॉर्निंग स्टार भी कहते हैं और मॉर्निंग स्टार के अलावा वीनस को हम इवनिंग स्टार के नाम से भी जानते हैं। वीनस के पास भी कोई भी मून नहीं है, मतलब कोई भी इसके पास अपना सैटेलाइट नहीं है। इसका रोटेशन टाइम 243 अर्थ डे है, मतलब इसको अपनी एक एक्सिस में, जहां हमारी अर्थ 24 घंटे में अपनी एक्सिस पे घूम जाती है, वैसे ही वीनस को 243 डेज लग जाते हैं। मतलब यहाँ पर आप बोलोगे कि दिन, अगर पूछा जाए दिन सबसे बड़े कहाँ हैं, तो वीनस में दिन और रातें बहुत बड़ी बड़ी होंगी। इसका स्लोएस्ट रोटेशन है Solar system में, सबसे सबसे धीरे धीरे ये घूमने का काम करता है और इसका रिवोल्यूशन टाइम 224 अर्थ डेज है। अब शुक्रयान जो है वो 2024 में इसरो ने प्रपोज किया है कि हम वीनस की सरफेस पे ऑर्बिटल मिशन भेजेंगे, देखते हैं आगे। तो अब अगली बात करते हैं वीनस के बारे में। वीनस के एटमॉस्फेयर में 90% कार्बन डाइऑक्साइड है। जैसे हमारे एटमॉस्फेयर में केवल 0.03% कार्बन डाइऑक्साइड है, उसमें भी 1-2% पॉइंट्स में ही ऊपर नीचे हो जाता है, तो हम बोलते हैं ग्लोबल वार्मिंग हो गई है, क्लाइमेट बहुत चेंज हो रहा है। यहाँ तो 90% कार्बन डाइऑक्साइड है, तो आप सोच सकते हैं एक तरीके से प्रेशर कुकर की तरह वीनस काम करता है, बहुत ही गर्म प्लेनेट है। तो हॉटेस्ट प्लेनेट है हमारे Solar system का वीनस। हॉटेस्ट होने के साथ साथ ब्राइटेस्ट प्लेनेट भी हमारे Solar system का वीनस है। इसको सिस्टर प्लेनेट भी कहते हैं, अर्थ की ट्विन भी कहा जाता है, मॉर्निंग स्टार और इवनिंग स्टार भी हम वीनस को कहते हैं। वीनस के बाद अगली जो प्लेनेट आती है वो है हमारी अर्थ। अर्थ जो है उसके 70% एरिया में वाटर भरा हुआ है, इसलिए स्पेस से देखने पर ही हमें ब्लू कलर की दिखाई देती है, इसलिए हम अर्थ को ब्लू प्लेनेट भी कहते हैं। सन से डिस्टेंस के हिसाब से ये थर्ड नंबर का प्लेनेट है। अगर हम साइज की बात करते हैं तो साइज में ही हमारे Solar system का फिफ्थ नंबर का सबसे बड़ा प्लेनेट जो है वो अर्थ है। इनर प्लेनेट में सबसे बड़ा अर्थ है, ठीक है। अब अर्थ जो है वो अपनी एक्सिस पे 23 आवर्स 56 मिनट और 4 सेकेंड में अर्थ रोटेशन खत्म करती है और सन के अराउंड इसको 365 डेज 5 आवर 48 मिनट का समय लग जाता है। ठीक है, अगली बात अगर हम करते हैं, हमारी अर्थ का एक ही मात्र नेचुरल सैटेलाइट है जिसका नाम क्या है, मून। तो मून एकमात्र हमारी अर्थ का सैटेलाइट है। अगर हम मून की बात करते हैं तो मून और अर्थ के बीच का डिस्टेंस जो है वो थ्री लाख एटी फाइव थाउजेंड के आसपास आपको देखने को मिलेगा। अब ये मून और अर्थ के बीच का डिस्टेंस थोड़ा सा वेरी होता रहता है। दो घटनाएं होती हैं, एक होती है पेरिजी और एक होती है एपोजी। तो पेरिजी वो समय होता है जब मून और अर्थ के बीच का डिस्टेंस मिनिमम होता है। पी से पास और पी से पेरिजी आप याद रख लेंगे। तो मून और अर्थ के बीच का डिस्टेंस जब मिनिमम होता है उसको पेरिजी कहते हैं। और पेरिजी जब होती है तो मून हमें बड़ा दिखाई देगा क्योंकि वो अर्थ के थोड़ा करीब है, तो उस समय मून का साइज थर्टी परसेंट तक ज्यादा बड़ा दिखाई देता है, जिसको हम सुपर मून भी कहते हैं, राइट। और अपोजी वो घटना होती है जब मून और अर्थ के बीच का डिस्टेंस मैक्सिमम होता है, दोनों दूर दूर होते हैं। अब मून जो होता है वो अर्थ के अराउंड भी चक्कर लगाता है और सन के अराउंड भी चक्कर लगाता है और अपनी एक्सिस पे तो घूमना ही है। तो यहाँ पे मून का जो रोटेशनल टाइम है वो 27 डेज 7 आवर और 43 मिनट्स होता है। ठीक है, अब नील आर्मस्ट्रॉन्ग वो पहले पर्सन थे जिनको अपोलो 11 मिशन से जुलाई 1969 में मून पे भेजा गया था और मून पे कदम रखने वाले पहले व्यक्ति भी नील आर्मस्ट्रॉन्ग थे। क्लियर हो गया। अगली बात अगर हम मून के बारे में करते हैं तो सुपर मून मैं आपको बता चुकी हूँ। अब मैं बात कर रही हूँ ब्लू मून के बारे में। अब ब्लू मून क्या होता है, देखिएगा आप लोगों को पता है 15 डेज की साइकिल होती है ना, 15 डेज में पूर्णिमा आती है जब फुल मून होता है, फिर 15 डेज बाद अमावस्या आती है जब नो मून की कंडीशन होती है, ऐसा ही होता है। तो कभी कभी ऐसा होता है कि किसी मंथ में दो फुल मून की कंडीशन हो जाए, मतलब एक ही महीने में दो बार पूर्णिमा पड़ जाए, जो कि बहुत ही रेयर होता है। तो जो सेकेंड टाइम फुल मून दिखाई देता है उसको ही हम ब्लू मून की घटना कहते हैं। लेकिन याद रखिएगा, एक बार क्वेश्चन पूछा गया था कि इनमें से कौन सा मंथ है जिसमें ब्लू मून का इंसिडेंट नहीं होगा, तो आंसर आ जाएगा फेब। क्यों नहीं होगा? क्योंकि फेब में तो 28 डेज ही होते हैं, तो यहाँ पर 15-15 दिन की साइकिल कंप्लीट हो ही नहीं सकती, मतलब एक ही महीने में दो बार फुल मून हो ही नहीं सकता। क्लियर? तो ब्लू मून वो होता है जब एक ही मंथ में दो बार फुल मून की कंडीशन होती है, तो सेकेंड टाइम जो फुल मून बनता है उसको हम ब्लू मून की घटना कहते हैं। तो ये बातें आपको याद रखनी है। अब मून पे इन्वेस्टिगेट करने के लिए, पानी का पता लगाने के लिए, एटमॉस्फेयर का वहां का पता लगाने के लिए जो है कई सारे लूनर मिशन जो है वो समय समय पे लॉन्च किए गए हैं। अब भारत का जो लूनर मिशन है उसका पहला नाम था चंद्रयान 1, जो कि एक ऑर्बिटल मिशन था, चंद्रमा के ऑर्बिट पे जाएगा, इन्वेस्टिगेट करके आएगा। 2008 में इसको लॉन्च किया गया था इसरो के द्वारा। अगर हम बात करते हैं चंद्रयान 2 के बारे में, जिसको ट्वेंटी सेकेंड ऑफ जुलाई 2019 में G S L V mark three के द्वारा लॉन्च किया गया था।
ठीक है, जिसका काम क्या था कि ये साउथ पोल पे उतरेगा और वहां पर जाके जो सॉइल वगैरह उनको कलेक्ट करेगा, इन्फॉर्मेशन को हमारे भारत में इसरो के साथ शेयर करेगा। लेकिन हमको पता है सॉफ्ट लैंडिंग इसकी हो नहीं पाई थी। इस लूनर मिशन जो था ना चंद्रयान टू, उसमें दो इंपॉर्टेंट चीजें थी, एक था विक्रम और दूसरा है प्रज्ञान। विक्रम एक लैंडर था और प्रज्ञान एक रोवर था जो कि इस लूनर मिशन में भेजा गया था। अगली अगर हम बात करते हैं तो मार्स के बारे में। इनर प्लेनेट का जो लास्ट प्लेनेट है वो मार्स है। मार्स सन से डिस्टेंस के हिसाब से फोर्थ नंबर का प्लेनेट है। अब मार्स जो है इसमें बहुत ज़्यादा आयरन ऑक्साइड का कंटेंट ज़्यादा है, इसलिए हमें रेड कलर का दिखाई देता है और इसलिए हम इसको रेड प्लेनेट के नाम से भी जानते हैं। जैसे कि हमारी अर्थ की बात करते हैं तो हमारी अर्थ जो है वो 23 एंड हाफ डिग्री अपनी एक्सिस पे झुकी हुई है, राइट। वैसे ही जो मार्स है वो अपनी एक्सिस पे 25 डिग्री, 25 डिग्री अपनी एक्सिस पे झुका हुआ है। ओके है। इसका रोटेशन टाइम जो है वो 24 आवर्स 37 मिनट्स है और इसका रिवोल्यूशन टाइम जो है वो 687 <coughs> डेज है। इतनी चीज़ें क्लियर है। अगली अगर हम बात करते हैं तो मार्स के पास दो मून है, मतलब मार्स के पास दो नेचुरल सैटेलाइट है, सैटेलाइट है कौन कौन से? डीमोस और फोबोस। तो फोबोस और डीमोस जो है वो मार्स के दो चंद्रमा हैं। अगर हम बात करते हैं डीमोस के बारे में तो हमारे पूरे के पूरे Solar system में सबसे छोटा जो सैटेलाइट है ना वो मार्स का डीमोस सैटेलाइट है। अब मार्स जो है इसमें कई सारे वॉल्केनो भी हैं, एक्टिव वॉल्केनो भी हैं और माउंटेन भी हैं। यहाँ पर अगर हम बात करते हैं ओलंपस मून के बारे में तो एक लार्जेस्ट, हमारे Solar system का सबसे बड़ा एक्टिव वॉल्केनो कहाँ है? मार्स में है। इसके अलावा अगर हम माउंटेन की बात करते हैं तो निक्स ओलंपिया, निक्स ओलंपिया जो माउंटेन है वो भी मार्स में है, जो कि हमारे Solar system का सबसे बड़ा माउंटेन है। अर्थ की बात करते हैं तो अर्थ में हम बात करते हैं माउंट एवरेस्ट के बारे में, और माउंट एवरेस्ट की हाइट 8848 मीटर है, इसमें मल्टीप्लाई 3 कर दीजिए, ये निक्स ओलंपिया की हाइट है जो कि मार्स पे है। तो Solar system का सबसे बड़ा एक्टिव वॉल्केनो और सबसे बड़ा माउंटेन कहाँ पर है? मार्स में है। अब मार्स के बाद कई किलोमीटर लंबा एक बेल्ट है जहां पे बहुत सारे रॉक्स हैं, स्टोन्स हैं और घूम रहे हैं वो सन के अराउंड, जिसको हम एस्ट्रॉइड कहते हैं। तो मार्स और जुपिटर के बीच में कई किलोमीटर लंबा आपको एस्ट्रॉइड बेल्ट देखने को मिलेगा, जिसमें एक आपको सेरेस भी मिलेगा। सेरेस जो है वो पहले एस्ट्रॉइड था, लेकिन 2006 के बाद इसको ड्वार्फ प्लेनेट बना दिया गया है और सन के नज़दीक, सबसे नज़दीक ड्वार्फ प्लेनेट जो है वो सेरेस ही है। तो ये आपको कई किलोमीटर लंबा एस्ट्रॉइड बेल्ट देखने को मिलेगा। इस एस्ट्रॉइड बेल्ट के बाद आपको अगला जो प्लेनेट मिलेगा वो है जुपिटर, और जुपिटर हमारे Solar system का सबसे बड़ा प्लेनेट है, largest planet in our solar system. ठीक है, इसका रोटेशन टाइम जो है वो 9.8 आवर्स है। हमारी अर्थ को 24 घंटे लगते हैं और इसको देखो केवल 9.8 आवर्स लग रहा है, मतलब फास्टेस्ट रोटेशन है। तो हमारे Solar system में सबसे फास्ट रोटेट कौन होता है? जुपिटर होता है। लेकिन सन से दूर है ना, सन से दूर है तो सन से दूर होने के कारण इसको बारह साल लग जाते हैं, 12 ईयर्स लग जाते हैं सन का एक चक्कर पूरा करने में।
जुपिटर को द लॉर्ड ऑफ हेवंस के नाम से भी जाना जाता है। जुपिटर के पास भी कई सारे चंद्रमा हैं, कई सारे मून हैं। कितने हैं? 79। अगर जुपिटर के सबसे बड़े मून की बात करते हैं तो गैनीमीड है। गैनीमीड जुपिटर का सबसे बड़ा मून होने के साथ साथ पूरे के पूरे Solar system का भी सबसे बड़ा नेचुरल सैटेलाइट कौन है? जुपिटर का गैनीमीड ही है। इसी गैनीमीड की हेल्प से रोमर नाम के साइंटिस्ट ने, अ, स्पीड ऑफ लाइट को कैलकुलेट किया था, which is three into ten to the power eight metre per second. Clear हो गई इतनी चीजें। अगली अगर हम बात करते हैं जुपिटर के बारे में तो गैलीलियो ने, गैलीलियो ने टेलीस्कोप की ज़रूर, अ, मदद से इसके सैटेलाइट को देखा था, जिसका नाम है गैनीमीड, लो, यूरोपा। अच्छा, लो जो यहाँ पर सैटेलाइट आपको दिख रहा है जुपिटर का, सबसे ज़्यादा एक्टिव वॉल्केनो जो है वो लो में ही है। लो जो है, इसके अलावा अगर हम बात करते हैं जुपिटर की, अ, डेंसिटी के बारे में तो जुपिटर की डेंसिटी जो है वो अर्थ की डेंसिटी से काफ़ी कम है, केवल 1.3 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। ये कुछ बातें हैं जुपिटर के बारे में। जुपिटर के बाद अगला जो, अ, हमारा ब्यूटीफुल प्लैनेट आता है विच इज सैटर्न। सैटर्न जो है वो Solar system का सेकंड सबसे बड़ा प्लैनेट है, लेकिन डेंसिटी के हिसाब से सबसे, अ, कम डेंसिटी जो है वो सैटर्न की है, जो कि हम डिस्कस कर चुके हैं 0.5 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। हमारे पूरे Solar system में सबसे अधिक चंद्रमा या सबसे अधिक सैटेलाइट किसी के पास है तो वो सैटर्न के पास है। ये क्वेश्चन अभी आरआरबी NTPC में पूछा भी गया था, कितने हैं? 82 सैटेलाइट्स जो है वो सैटर्न के पास है। सैटर्न का जो सबसे बड़ा सैटेलाइट है वो कौन सा है? टाइटन है। और टाइटन हमारे Solar system का भी सेकेंड नंबर का सबसे बड़ा सैटेलाइट है। अब यहाँ पर सैटर्न के चारों तरफ आपको जो है वो रिंग्स देखने को मिलती हैं, तो यहाँ पर आपको 7, अ, जो है वो रिंग्स सैटर्न के अराउंड देखने को मिलेंगी। सैटर्न को 29 ईयर्स लग जाते हैं सन का एक चक्कर पूरा करने में, लेकिन 10.7 आवर्स लगते हैं रोटेशन करने में। इतनी हमें बातें सैटर्न के बारे में पता होनी चाहिए, ठीक है। अच्छा, अब सैटर्न के बारे में एक और बात पता होना चाहिए। सैटर्न का एक और सैटेलाइट जिसका नाम है फोबे। जैसे कि मैंने कहा कि सारे के सारे प्लैनेट एंटी क्लॉकवाइज घूमते हैं, लेकिन यूरेनस और वीनस जो है वो क्लॉकवाइज घूमते हैं। वैसे ही फोबे जो अकेला एक सैटेलाइट है जो अपोजिट डायरेक्शन में ही चक्कर लगा रहा है, अपने ही डायरेक्शन में घूमे जा रहा है। अगली बात करते हैं यूरेनस। यूरेनस के पास भी अपनी रिंग्स होती हैं, इसके पास 5 रिंग है, अल्फा, बीटा, गामा, थीटा और एप्सिलॉन। उनके नामकरण भी कर दिए गए हैं। <coughs> यूरेनस जो है ये 4 टाइम्स लार्जर देन अर्थ है, 4 गुना ज्यादा बड़ा है अर्थ से। इसका जो रिवोल्यूशन टाइम है वो 84 अर्थ ईयर्स है और इसका रोटेशन टाइम 17 घंटे है। यूरेनस के पास 27 मून है। कितने मून है? यूरेनस के पास 27 सैटेलाइट है और यूरेनस को 1781 में विलियम हर्शेल ने डिस्कवर किया था, ठीक है। अगली बात अगर हम यूरेनस के बारे में करते हैं तो यूरेनस में कई सारी गैसेज हैं, अमोनिया है, मीथेन है। तो अमोनिया गैस यहाँ पर ज़्यादा होने, सॉरी, मीथेन गैस इसके एटमॉस्फेयर में ज़्यादा होने के कारण ये ग्रीन कलर का दिखाई देता है।
ठीक है, यहाँ पर एक छोटी सी इंफॉर्मेशन छूट गई है, जो सैटर्न था ना, सैटर्न में आपको अमोनिया गैस ज़्यादा देखने को मिलेगी और अमोनिया गैस ज़्यादा दिखने के कारण ये आपको येलो कलर का दिखाई देता है। तो सैटर्न को येलो प्लेनेट भी कहा जाता है, सैटर्न को हम पीला ग्रह भी कहते हैं और हरा ग्रह हम यूरेनस को कहते हैं। यूरेनस जो है वो मीथेन गैस के कारण ग्रीन कलर का दिखाई देता है, तो यूरेनस को हम ग्रीन प्लेनेट के नाम से भी जानते हैं। क्लियर है। अगली अगर हम बात करते हैं यूरेनस के बारे में तो बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट निकल के आता है। जैसे कि अर्थ जो थी वो 23 एंड हाफ डिग्री अपनी एक्सिस पे झुकी हुई थी, जो मार्स था वो 25 डिग्री अपनी एक्सिस पे झुका हुआ था, वैसे ही यूरेनस जो है वो 90 डिग्री अपनी एक्सिस पे झुका हुआ है, मतलब एकदम सोया हुआ है। तो इसको आ, सोया हुआ प्लेनेट या फिर लाइंग प्लेनेट के नाम से भी जानते हैं। इसको हम लाइंग प्लेनेट कहते हैं, क्यों? क्योंकि ये अपनी ही एक्सिस पे 90 डिग्री तक झुका हुआ है। ग्रीन प्लेनेट कहते हैं, इसके पास पांच रिंग है, अल्फा बीटा गामा थीटा और एप्सिलॉन। क्लॉकवाइज डायरेक्शन में तो घूम ही रहा था ये। अगली बात करते हैं हमारा last planet which is Neptune, जो कि सन से बहुत दूर है और इसको 1846 में <coughs> जॉन गैले ने डिस्कवर किया था। ठीक है, इसको 165 इयर्स लग जाते हैं सन के अराउंड एक चक्कर लगाने में और इसका रोटेशन टाइम 16 आवर्स है। इसके भी अपने खुद के खुद चंद्रमा है, कितने मून है इसके पास, तो 14 मून्स आपको नेपच्यून के पास देखने को मिलेंगे। तो ये कुछ बातें थी हमारे प्लेनेट के बारे में। अंत में बात करते हैं प्लूटो के बारे में, जो कि अब बेचारा प्लेनेट नहीं रहा है। प्लूटो को 1930 में क्लाउड थॉमबर्ग ने डिस्कवर किया था। इसके भी अपने खुद के पांच मून हैं और इसका जो नंबर इसको गिवन है वो 134340 है। तो ये कुछ बातें हैं। अब यहाँ पर लिखे हुए हैं planet according to their size decreasing order में। कई बार जो प्लेनेट के इंक्रीजिंग ऑर्डर डिक्रीजिंग ऑर्डर में सीक्वेंस पूछे जाते हैं, तो सबसे बड़ा planet Jupiter, then Saturn, Uranus, Neptune, fifth number पे आती है अर्थ, वीनस, मार्स और सबसे छोटा प्लेनेट जो है वो कौन सा है, मरकरी है। सैटर्न को येलो कहते हैं, येलो प्लेनेट याद रखना है। यूरेनस को ग्रीन प्लेनेट कह देते हैं, अर्थ को ब्लू प्लेनेट कह देते हैं और मार्स को जो है वो रेड प्लेनेट कह देते हैं। तो ये भी कुछ बातें आपको याद रखनी है, ठीक है। चलिए, so thank you so much, हम मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में। Take care and bye bye.